दोस्तों, अगर आपके मोबाइल का Internet data बहुत ही जल्दी जल्दी खत्म हो जा रहा है, आप थोड़ा बहुत इस्तेमाल करते हो, आपको 100% यूज़ का मैसेज आ जाता है, मतलब कि इससे बहुत ज़्यादा अगर आप परेशान हो गए हो ना, तो बस आप लास्ट काम करो, इस video को पूरा देख लो। इस video को देखने के बाद ना दोस्तों, आपके फ़ोन का ये जो Internet data है, सुबह से लेकर रात तक आप इस्तेमाल करेंगे फिर भी खत्म होने का नाम तक नहीं लेगा। सिर्फ आपको करना क्या है, अपने फ़ोन में कुछ ऐसे हिडन Setting मैं बताऊंगा, उसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, बस इतना काम करना है। अलग से कोई भी एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना है, बस आपके फ़ोन में जो Setting दिया है, जो मैं आपको इस video के अंदर बताऊंगा, उसे अपने फ़ोन में करना है। उसके बाद आपको देखेंगे आपके फ़ोन का ये जो Internet data है वो खत्म होने का नाम तक नहीं लेगा, ये गारंटी है दोस्तों। तो उसके लिए बस आप क्या करो, इस video को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। तो आइए दोस्तों, मैं आपको सभी हिडन Setting के बारे में बता देता हूं, जिससे अगर आप अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई कर लेते हैं तो उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल का जो Internet data है वो ख़त्म होने का नाम तक नहीं लेगा। ठीक है, जो जो Setting मैं बताऊंगा उसे बस ध्यान से देखना है और अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है। अब दोस्तों, हमारे फ़ोन का जो इंटरनेट है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर इस्तेमाल होता है, ये जो एप्लीकेशन हमारे फ़ोन के अंदर डाउनलोड है, जब हम इन्हें यूज़ करते हैं तभी हमारे फ़ोन का Internet data यूज़ होता है ना। तो इन्हीं एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों आपको एक एक Setting करना है। अब सभी एप्लीकेशन के अंदर नहीं, जो जो मेन है उनके अंदर। तो सबसे पहला जो Setting आपको करना है वो करना है दोस्तों गूगल फोटोज़ के अंदर। अभी जो गूगल फोटोज़ है आपको पता नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा यही दोस्तों आपके फ़ोन का इंटरनेट कंज्यूम करता है। सही सुना गाइस आपने, कैसे, मैं आपको खुद दिखा देता हूँ। उसके लिए बस आपको करना क्या है, प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा फोटो Setting, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर बैकअप देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब नीचे दोस्तों आप देखेंगे तो मोबाइल डाटा यूजेस दिया हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर खुद देख लीजिए ये अनलिमिटेड पर सेट है। यानी कि दोस्तों आपका ये जो गूगल फोटोज ऐप है ना, कितना भी फोटोज आप क्लिक करेंगे, वीडियोस बनाएंगे, उसका बैकअप बनाने के लिए आपके मोबाइल डाटा को अनलिमिटेड ये यूज़ कर सकता है। आपको पता भी नहीं चलेगा, आपका पूरा का पूरा मोबाइल डाटा वो यहीं पर यूज़ हो जाएगा, समझ रहे हो। तो आपको यहाँ पर इसे कभी भी अनलिमिटेड पर सेट करके नहीं रखना है। इसे दोस्तों आपको कम से कम 5 या 10 एमबी पर सेट करके रखना है, इससे ज़्यादा दोस्तों आपको इसे जो है इंटरनेट नहीं देना है, समझ रहे हो। तो ये Setting दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैंने आपको इसे ही बताया है, ठीक है। तो इसे आपको यहाँ पर कर लेना है, इसे आपको अनलिमिटेड पर सेट करके नहीं रखना है। अगर आपके फ़ोन में ये अनलिमिटेड पर है तो उसे हटाकर आप इसे 30 एम बी, 10 एम बी, 5 एम बी पर सेट कर दीजिए। ये पहला Setting कंप्लीट करने के बाद आपको होम पेज पे आ जाना है, बैक कर देना है, ठीक है। अब दूसरे नंबर का Setting आपको करना है। दूसरे नंबर का Setting दोस्तों आपको यूट्यूब के अंदर करना है, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पर ही बहुत ज़्यादा लोग आजकल वीडियोस देख रहे हैं, शॉर्ट्स देख रहे हैं और आप ये video भी यूट्यूब पर ही देख रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों यूट्यूब के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट Setting आपको करना है। यूट्यूब ने खुद दोस्तों एक ऐसा Setting लाया है जिससे आप अपने फ़ोन का internet data खर्च होने से बचा सकते हैं, ठीक है। तो उस सेटिंग को करने के लिए आपको करना क्या है, ये प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको सेटिंग के अंदर आ जाना है। अब सेटिंग के अंदर आप आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए डाटा सेविंग दिया है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने तो इसे पहले से ही ऑन कर रखा है, आप यहाँ पर देख लीजिए ये आपके फ़ोन में इस प्रकार से बंद मिलेगा। तो इसे आपको ऑन करना है। इसे ऑन करेंगे ऑटोमेटिक ये पूरा का पूरा ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ से दोस्तों YouTube के अंदर भी इस सेटिंग को ऑन कर लेना है। इस सेटिंग को ऑन करने का मतलब ये है कि 50% दोस्तों आपके फ़ोन का जो internet data है वो YouTube पर वीडियोस देखते समय बचेगा। जहां पर दोस्तों 1 GB खत्म होना चाहिए वहां पर सिर्फ 500 MB खर्च होगा, समझ रहे हो। तो इस प्रकार से आपको इस सेटिंग को यहाँ पर कर लेना है। ये दूसरे नंबर का सेटिंग हो गया। जिसके बाद दोस्तों अब आपको तीसरे नंबर का सेटिंग करना है। तीसरे नंबर का सेटिंग दोस्तों आपको व्हाट्सएप के अंदर करना है। व्हाट्सएप भी दोस्तों बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, तो आपको ये तीसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। उसके बाद ये जो तीन डॉट दिया है इसके ऊपर क्लिक करके सेटिंग के अंदर आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा, नीचे की तरफ देखेंगे स्टोरेज एंड डाटा, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ऑटो डाउनलोड। जब भी दोस्तों व्हाट्सएप पर कोई हमें फोटो वीडियो भेजता है तो ऑटोमेटिक वो हमारे फ़ोन के अंदर डाउनलोड हो जाता है। कई बार दोस्तों बहुत सारे ग्रुप से वीडियोस फोटोज आते हैं, ऑटोमेटिक डाउनलोड हो हो के हमारे फ़ोन का पूरा internet data khatam ho jata hai. तो उसे रोकने के लिए दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग आपको करना है। वो सेटिंग कौन सा है, यहाँ पर आप देख लीजिए when using mobile data, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सभी पर टिक मार्क हो रखा है, तो आपको यहाँ से दोस्तों सभी से ये जो टिक मार्क है इसे हटा दीजिए और इसे आपको ओके पर सेव कर दीजिए। इसका मतलब यह है कि मोबाइल डाटा पर दोस्तों अब कोई भी आपको फोटो वीडियो या फिर कुछ भी भेजेगा ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगा। जो चीज़ आपको ज़रूरी लगेगी उसे आप मैनुअली डाउनलोड कर लेना, उस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा, लेकिन खुद से डाउनलोड नहीं होगा। तो इससे दोस्तों आपके फ़ोन का internet data कितना बचेगा आप इसे सोच सकते हैं, है ना। तो ये सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है व्हाट्सएप के अंदर। इतना करने के बाद दोस्तों अब जो फोर्थ नंबर का सेटिंग है वो आपको गूगल प्ले स्टोर के अंदर करना है। जो जो सेटिंग मैं बता रहा हूँ उसे उसे सेम टू सेम अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है दोस्तों, कोई भी सेटिंग मिस नहीं करना है, नहीं तो ऐसे ही आपके फ़ोन का internet data khatam ho jayega और आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर फोर्थ नंबर का कौन सा सेटिंग करना है मैं दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग के अंदर आ जाना है। सेटिंग में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा नेटवर्क एंड प्रेफरेंसेस, आप देख सकते हैं, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऑटो अपडेट ऐप्स, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
अब दोस्तों प्ले स्टोर से जितने भी आप एप्लीकेशन हो गया या फिर गेम हो गया उसे डाउनलोड करते हैं ना, तो कुछ दिन बाद दोस्तों उसका अपडेट आना शुरू हो जाता है। कई एप्लीकेशन का अपडेट हर दिन आता रहता है, कई एप्लीकेशन का अपडेट दोस्तों हफ्ते में एक बार आता है। तो ऐसे में आपके फ़ोन का जो internet data है वो इसी में यूज़ हो जाता है, आपको पता नहीं चलता। आप बोलते हैं यार मैंने अपना इंटरनेट यूज़ नहीं किया तो ऑटोमेटिक कहाँ पर गया, तो इसी के अंदर जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, इसे डोंट ऑटो अपडेट पर सेट कर देना है। इस पर क्लिक करके इसे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिक अपडेट ही नहीं होगा। जो एप्लीकेशन आपको इंपॉर्टेंट लगता है उसे आप मैनुअली आके दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पर यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। ऑटोमेटिक कोई भी एप्लीकेशन अपडेट नहीं होगा, समझ गए। तो ये फोर्थ नंबर का Setting आपको यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर कर लेना है। अब दोस्तों मैं आपको फिफ्थ नंबर का Setting बताने जा रहा हूँ, जिसे अगर आप अपने फोन के अंदर अप्लाई करते हैं तो 40% दोस्तों आपके फोन का जो मोबाइल डाटा है वो सेव होगा, गारंटी के साथ। मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, ये जो फिफ्थ नंबर का Setting है इसे करने के लिए आपको Facebook ऐप को ओपन करना है। ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर ऐप है, सबसे ज़्यादा लोग इसी पे जो है वीडियोस फोटोज़ देखते रहते हैं ना। तो ऐसे में ये जो फिफ्थ नंबर का Setting है आपको इसी के अंदर करना है। इसे ओपन करने के बाद ये जो प्रोफाइल दिया है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका प्रोफाइल आता है। नीचे आना है, यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मोबाइल डाटा यूजेस, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर ये क्या है, ऑप्टिमाइज पर सेट होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर नीचे डाटा सेवर दिया है, जिस पे अगर आप इसे सेट करते हैं तो 40%, यहाँ पर देख लीजिए 40% दोस्तों जो है आपके मोबाइल डाटा सेव होगा। एक प्रकार से 40% कम जो है डाटा आपका यूज होगा, समझ रहे हो। तो आपको इस पे सेट कर देना है, इस पे सेट करके नहीं रखना है, समझ गए। तो ये पहला Setting आपको यहाँ पर करना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या है, ऑटो प्ले आता है। ऑटो प्ले मतलब कि Facebook पर जब भी दोस्तों आप इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करते हैं तो ऑटोमेटिक जो वीडियोस होती है वो प्ले हो जाती हैं, है ना, आपने देखा होगा अक्सर। तो ऐसे में भी दोस्तों आपके मोबाइल डाटा को बहुत ज़्यादा यहाँ पर यूज़ किया जाता है, तो उसे रोकने के लिए आपको इसे क्या कर देना है, नेवर ऑटो प्ले वीडियोज़ पर सेट कर देना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, ये चीज़ आपको यहाँ पर कर देना है, ठीक है। इसे सेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, होम पे आ जाना है। अब दोस्तों जो जो मैंने मेन मेन एप्लीकेशन पर पांच Setting बताए हैं उसे अगर आप अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करते हैं तो मैं गारंटी देता हूं दोस्तों आपके मोबाइल डाटा को ख़त्म होने का कोई भी चांस ही नहीं बचता है ना। पूरा का पूरा डाटा सेव होगा। आप सुबह से लेकर रात तक इस्तेमाल करेंगे फिर भी मोबाइल data khatam ho jata का नाम नहीं लेगा। तो उसके लिए बस आप क्या करो यार, इस video को लाइक कर दो। इतनी कमाल की वीडियोस लाया हूं तो लाइक तो बनता है ना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.